सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है Nagar Sangram का। uttar pradesh में nikaychunav का बिगुल बज गया है और सभी प्रत्याशी अपनी अपनी तैयारी कर रहे हैं। prime tv टीम भी ऐसे जुझारू प्रत्याशियों के पास जाकर उनके एजेंडे पर बात करती नजर आ रही है। इसी कड़ी में हमारी संवाददाता सुहानी सिंह ने राजधानी लखनऊ के चिनहट प्रथम वार्ड के सपा प्रत्याशी मोहम्मद शफीक से खास बातचीत की। देखते हैं उसके कुछ खास अंश।
nikaychunav में अब सिर्फ दो दिन बचा हुआ है। सभी पार्टी नगर पालिका, नगर पंचायत और नगर निगम में जाके जाके अपने अपने जनता के बीच जो अधूरे काम है उसे पूरे करने के लिए फिर से वादे कर रही है। और इसी कड़ी में prime tv की टीम जो है हर वार्ड में जाके जो प्रत्याशी है उनसे ये जानने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस बार आपका क्या नया एजेंडा है, क्या राजनीतिक मुद्दे हैं। तो इस कड़ी में हमारे साथ इस वक्त मौजूद है मोहम्मद शफीक जी, जो कि सपा पार्टी से पार्षद प्रत्याशी हैं। और आइए जानते हैं कि आखिर उनको जनता के बीच जा रहे हैं, क्या समस्याएं आ रही है और क्या उनका नया एजेंडा है। मोहम्मद शफीक जी, आप जा रहे होंगे इस बार जाके जनता के बीच में प्रदर्शन कर रहे होंगे, उनसे बातचीत करेंगे, तो क्या समस्या आपको देखने को मिले, क्या एजेंडा है आपका नया इस बार?
जी, सबसे बड़ी समस्या जो हमारे इस वार्ड में है वो जगह जगह सीवर उफना रहा है, गंदगी है, साफ सफाई की व्यवस्था चरमरा गई है।
जी जी
सबसे बड़ी समस्याएं ये हैं हमारे वार्ड की।
तो आप दो बार उपविजेता भी रहे, तो क्या ऐसी कमियां रह गई कि अब आप दो बार जीत नहीं पाए, फिर आपका ये इस बार लेके, तो क्या इस बार जो आपको जो पुराने वादे थे या फिर जो अधूरे काम है उसे पूरा करने के लिए कुछ नया एजेंडा होगा, या क्या काम देख रहे हैं, जनता क्या आपसे बोलना चाह रही है, क्या अपना समस्या बताइए, उसके बारे में कुछ बताइए।
मैं पिछले लगभग तीस बत्तीस साल से समाजवादी पार्टी का सदस्य हूँ, सक्रिय सदस्य हूँ।
जी जी
पार्टी ने अब जाके मुझे मेरे ऊपर भरोसा जताया है, मुझे टिकट दिया है पार्टी का। हमारे क्षेत्र की जो समस्याएं हैं, मुख्य समस्याओं में पूरे हमारे वार्ड में जैसे कि सीवर की समस्या है, उसको हम दूर करेंगे।
जी
हाउस टैक्स की में पिछले पाँच सालों में बहुत लूट हुई है, बहुत गलत तरीके से लोगों ऊपर टैक्स का भार बढ़ाया गया, उसको हम लोग कम कराने का काम करेंगे। उसके अलावा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने अभी घोषणा की है कि अगर लखनऊ जहाँ जहाँ पे हमारे मेयर जीतेंगे वहाँ का हाउस टैक्स आधा कर दिया जाएगा। तो इस दिशा में हम लोग जनता की सेवा मदद करेंगे और उनको राहत दिलाने का काम करेंगे।
सर जी अभी आप जा रहे होंगे जनता के बीच में, जनता जो पहले से अब मतलब उनकी बहुत सारी समस्या, घरेलू जो चीज़ें होती है जैसे बिजली, लाइट, सीवर, ऐसी समस्या जो आपको बता रही है, तो इसके बारे में क्या सोचे हैं? कुछ नया ऐसे एजेंडा होगा आपकी कि हाँ उसको नए तरीके से बनाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो हैं अपने चुनावी के टाइम अपने अपने वादे करते हैं, तो कुछ आप ऐसा एजेंडा है आपका कुछ ऐसा?
मैं समाज शुरू से मैं समाज सेवा से जुड़ा रहा हूँ।
जी
मैं शुरुआत में सिविल डिफेंस से भी जुड़ा रहा, पोस्ट वार्डन रहा हूँ मैं।
मैंने यहाँ पे लगभग हमारे जितने अगल बगल के गांव हैं लगभग सात हज़ार लोगों के राशन कार्ड हमने बनवाए। काफ़ी लोगों के हमने विधवा वृद्धा पेंशन का काम कराया। चिनहट व्यापार मंडल में वरिष्ठ महामंत्री हूँ मैं, और जनता की जो भी समस्याएं रहीं छोटी मोटी उनके लिए हमेशा मैं संघर्ष करता रहा हूँ।
तो सर अगर अगर आपको इस बार फिर से जनता चुनती है आपके, तो क्या आप उन लोगों की समस्याएं दूर करने के लिए या क्या ऐसे नया को जो नियम होगा, जैसे कि हमारे घरेलू जो चीज़ें होती है, जो घरेलू समस्याएं होती है उसको निपटारा करने के लिए कुछ तो ऐसे आप सोचे होंगे इस चुनाव में, कुछ अपना एजेंडा बताइए, उसके बारे में कुछ बताइए।
उसके लिए जनता हमको जीत दिलाएगी, हमें पूरा भरोसा है। और जो भी संघर्ष करेंगे उसके लिए और जो भी समस्याएं हैं उनको दूर करेंगे। साफ सफाई और बहुत हमारे अभी चिन्हटी में दो तीन मोहल्ले ऐसे हैं जहाँ पे दलित बस्ती हैं और पूरी तरह से उपेक्षित है, तो वहाँ पे नया निर्माण कार्य और साफ सफाई का कार्य सब कराएंगे हम।
जी कहा जाता है कि जो पार्षद होते हैं वो हमारे मतलब पूरे वार्ड के एक एक मुखिया होते हैं, वो हर चीज़ में देखते हैं, चाहे हमारी पढ़ाई हो, चाहे ये चाहे बिजली हो, चाहे लाइट हो। आज तक सबसे समस्या आया है सर सीवर का, शिक्षा का, कि शिक्षा हमारे जो है बढ़ नहीं पा रही है। तो क्या इसके बारे में आप कुछ सोचे हैं कि शिक्षा के बढ़ावा के लिए कुछ सरकार से बात करेंगे या उसके लिए कुछ ऐसा नियम लाएंगे, कुछ ऐसा सोचे हैं आप?
जहाँ तक कि शिक्षा की बात है, पिछली अखिलेश जी की सरकार में हमारे चिन्हट में महात्मा गांधी कन्या इंटर कॉलेज की स्थापना हुई, जो हम लोगों के काफ़ी दबाव में इस सरकार में उसकी शुरुआत तो हुई, लेकिन आज भी इंटर कॉलेज की बच्चियां जो हैं वो ज़मीन में फर्श पे बैठ करके, बोरी पे बैठ करके शिक्षा ग्रहण कर रही हैं और टीचर की भी समुचित व्यवस्था नहीं हुई है।
जी
हम लोगों के हाथ में अगर पार्षदी आती है तो उसके लिए संघर्ष करेंगे और अपने क्षेत्र की बच्चियों को शिक्षित करने का कार्य करेंगे।
सर, आप समाज सेवी, आप समाज सेवा करते हैं, तो पहले से लेकर अभी तक कितना वार्ड में आपका बदलाव हुआ है, कितना नया काम हुआ है, इसके बारे में कुछ बताइए।
अब नया कार्य जो बजट रहा है उसके हिसाब से तो हुए हैं, लेकिन आप देख ही रही हैं पूरे से तरह से उपेक्षित है चिन्हट वार्ड। जगह जगह पे गंदगी के ढेर आज भी लगे हैं, नालियां बजबजा रही हैं। नगर निगम के द्वारा हाउस टैक्स को लेकर के, सीवर टैक्स को लेकर के लोगों का उत्पीड़न किया जा रहा है। जगह जगह पर उनके घर और मकान सील किए जा रहे हैं, दुकानें सील की जा रही हैं और उनसे अवैध वसूली की जा रही है, जिसको हम लोग दूर करेंगे।
सर, आप जा रहे होंगे जनता के बीच, क्या आपको जनता का समर्थन मिल रहा है? कुछ जनता अपनी समस्याएं सुना रही होगी कि हम आपके साथ हैं, चाहे जो भी ऐसी चीज़ें आपको सुनने की मिल रही है, कितना समर्थन आपको जनता को मिल रहा है?
जनता का हमको समर्थन है, जहाँ जाते हैं लोग हाथों हाथ लेते हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि वो हमारे ऊपर विश्वास व्यक्त करेंगे और हम भी उनसे वादा करते हैं कि उनकी आशा और विश्वास पर खरे उतरेंगे।
जी शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ सपा पार्टी से पार्षद प्रत्याशी जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि अगर हमको जनता फिर से चुन के लाती है तो हम जनता के लिए जो एक नए एजेंडा, एक नए उनके जो अधूरे काम है उसको पूरा करेंगे और उनकी हर ज़रूरतमंद की जो चीज़ें है वो तत्काल हम उसको पूरा करेंगे। कैमरामैन अरविंद के साथ सुहानी सिंह, prime TV Lucknow.
Nagar Sangram में अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए प्राइम टीवी के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।